गुड आफ्टरून अगें देखें टीम्स बन रहे हैं नौर्थ इस्ट की हो या उत्राखंड की हो या बिहार की हो या तिलेंगाना की हो यह नई टीम्स है कोचेस काफी एक्सपीरिंस हैं लेकिन कैप्टेंस मुझे लगता है कि थोड़ से नए रहेंगे कुछ मेरे जहन में चल रहा था कि क्योंस अपने सातियों से बात करूं और नॉइक गरत्स से बात करूं आपकुमिक कैप Delhi द्रसे बात करूं यह एकिस्पोर्ट्स लवर से बात करूं तो डेकर टीम है टीम जो है वह सारी टीमस जीतना चाहती है पर सबसे पहले बात आती है कि टीम क्या है तेकर टीम की जो जो इस पेलिंग है वो उसके अपने अंदर ही एक उसकी डेफिनिशन चुपी हुई है अभी मैंने अंपायर की एक डेफिनिशन बताये थी तो जो IPL एक अंपायर है उनने बहुत लाइक किया उसको और काफी उनने मुझे मोटिवेट किया कि कहके वर्लान यार इस प्रकार के वर्ट्स जो हो सुसाइटी के बीच में आने चाहिए और मैं आपको बताता हूं कि टीम इन दे सेंस जिस प्रकार से एक मेजर एक करनल उतने टीम को लेके चलता है रास्ट की अगरम बात करते है जिस उन सबके जो ई से आता है आफर्ट्स जो है वो जो एस से आता है अकॉलेज होने चाहिए बाइ टेम का जो मैंपर पीपल का ग्रूप होता है तो मेरा कहने का मतलब यहां पर अच्पश्ण गई आता है जो आफर्ट्स है जो घूप आहरए ऑप आपकि से खिर से फ्रकार जह देखे सभी जो है वो जीतना चाहते हैं सबसे आवशक है कि आप जो है अपने साथियों को या खुद जो है वो comfortable zone से निकले और मेहनत की तरह चलें आप आप comfortable zone में नहीं रहे सकते हैं आपको त्याग करना पड़ेगा सेक्रिफाइस करना पड़ेगा तो सबसे पहले आप comfortable zone को छोड़ते हैं जो समय है क्रिकट समय से कहले जाती है समय से हर्ची होते है क्रिकट के अंदर तो आपको बिलकुल उसका पालन करते हुए आगे चलना जाए और टीम को सबसे पहले बनाने का 100% टीम को बनाने का प्रयास करने जाए make sure make sure all understands the value of you know what the others people are trying what the others creators are trying how they are trying एक इंडिसल को ये बात समझने होगी तब ही अच्छा टीम मेंजर वो बन सकता है तो यहां पर अगर इन values को हम आदर करेंगे सम्मान करेंगे तो हम भी sacrifice करना चाहेंगे तो comfortable zone से क्या करना पड़ता है बाहर निकल पड़ता है सारे लड़के अपनी ताकत एकी तरफ जीत की तरफ performance देने की तरफ लगानी होती है आपको सत प्रतिशक देना है आठ घंटे जो है बलकि 10 घंटे आपको सत प्रतिशक जो अपनी टीम को देना होता है मेरा अपना ऐसा मानना है क्योंकि मैं कप्तान रहा हूँ मैंने टीम को बनाया है और टीम में जिताई है मुझे थोड से एक देशलाई के अंदर एक तीली जला कर आप उसकी इतनी सारी गुणवान जो देशलाई की तीली है उन में अगर आप डाल देते हैं तो पूरी देशलाई का सत्यानास हो जाता है बतलब खतम हो जाती है उसकी जितने भी गुण होते हैं तो जो भी आपके साथ में कोच जो कप्तान है उनके द्वारा जो भी बाते बताई जा रही है जो प्लानिंग बनाई जा रही है और इसको implement करने के लिए जोड दिया जा रहा है उस पर सभी लगए सब प्रतिशत ध्यान दें और सब प्रतिशत उसके उपर चलने की चेस्टा करें कप्तान सुनिश्चित करता यह कप्तान सुरिच के लिए सब को साथ में लेके चलना होगा सब को साथ में लेके चलना पड़ता है कप्तान को देखे सबसे पहला कदम जो कप्तान जो है वो यह उठाता है कि वो किसी के emotions को जो है वो break नहीं कर रहे हैं उसकी respect कर रहे हैं इंडिविजल प्रेजर की respect रहे हैं देकि बीसी साही का पहला step है और उस step को आप सब लोग मिल्स हम सब लोग कप्तान, players, administrators, match referees, empires सब लोग मिलके जो बीसी साही का नए states के लिए जो पहला step है उसको सार्थक करके दिखाएंगे उसको prove करके दिखाएंगे yes आपका step है हम लोग को जो आपने मौका दिया है हम बिलकुस सही आपके जो है जिस प्रकार से आप चाहते थे हम लोग उस पे खरा उतर रहे हैं तो ऐसा let down नहीं करना है मानने सुप्रीम कोट ने हम सब के favor में यह बहुत ही जबरदस decision दिया है तो एक विक्ति अगर unfocus है तो वो पूरी टीम को हरवा सकता है तो मुझे लगता है कि सबी लड़कों को यह ensure करना चाहिए सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि वो सब जो coach के द्वारा बताया जा रहा है जो कप्तान के द्वारा बताया जा रहा है उसका वो अक्षरत है संभवत यह पालन करेगा कि वो पूरी ताकत जह वो उस आदेश के उपर उस प्रयास के उपर अपनी सारी ताकत लगा जागा प्रयाटीज रहेंगी कफ्तान प्रयांटीज सेट करते हैं coach प्रयाटीज सेट करते हैं तो आप उन्फटी के ऊपर चले जो session by session जो target बनाय जाते है coach के द्वारा कफ्तान उनको ground के उपर implement करता है तो आप जो small small जो आपके जो targets नेते हैं उनको achieve करने के लिए अपनी पूरी तागत लगाए और जो team meeting होती है जो small small team meetings होती है ground के उपर होती है बाहर जो team meeting जो team management लिता है जो coach लिता है जो manager जो meeting लिता है उसको भूत ध्यान पूरवक जो है उस meeting को attend करें और जो जो बताय जा रहा है बहुत ही संतुलंद के साथ धहरे के साथ उन बातों को सुने और मैं तो यह request करूँआ जो coaches हैं वो high standards set करें सभी अपने team के members के लिए और सभी players से यह गुजारिश करूँगा कि वो सब जो high standards set के उनको प्राप्त करने के लिए उस जीत को प्राप्त करने के लिए सब अपने पूरी ताकात लगा दे सकारत्मक अपने सारी उर्जा उसमें जोग दे सारे efforts अपने उसमें जोग दे I wish all the best to you all